तो बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। सो आज हम जो है ये पैकेज बनाएंगे, ठीक है। हम पूरा देखेंगे कि पहले इसको क्रिएट कैसे करेंगे, कोड कैसे लिखेंगे, then how we will actually be testing it locally, उसके बाद इसको पब्लिश हम NPM जो रिपोजिटरी है उसमें कैसे पब्लिश करेंगे। तो पहले थोड़ा just for thirty second understand करते हैं पैकेज करता है क्या। तो क्या करता है, आपके जो लोकल फोल्डर है उसको अमेजॉन S3 में अपलोड करता है, ठीक है। S3 का दिक्कत यह है कि वो आपको ओनली फाइल अपलोड करने का ऑप्शन देता है, एक पूरा का पूरा फोल्डर अपलोड करने का ऑप्शन नहीं देता। So this package will be solving that. And if you want to read more about it, यहाँ थोड़ा मैंने लिखा हुआ है इंस्टॉलेशन, यूजेज एंड एवरीथिंग, वो आप देख लो, ठीक है, you can understand that. Now let's move to the code. So I have created actually three folders here. एक तो हमारा पैकेज है जिसमें एक्चुअली पूरा इस जो पैकेज का कोड है वो रहेगा। Then we have this test folder जहां जो हम इसको जो ये पैकेज है उसको टेस्ट करेंगे, ठीक है। वो हम देखेंगे इसको लोकली कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं यूजिंग npm लिंक, इसको टेस्ट कैसे करेंगे। देन uh, जो है ये जो पर्सनल फोल्डर है, डेटा, पर्सनल डेटा जो हमारा फोल्डर है, इसी को हम टेस्ट करेंगे, इसी को अपलोड करेंगे S3 में, दैट विल टेस्ट, ठीक है। तो चलो अभी इस पैकेज फोल्डर से स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हमारे पास दो तीन सिंपल फाइल्स है। जो हमारा कोड है वो इंडेक्स डॉट जेएस में है, पैकेज डॉट जेसन की अभी हम थोड़ी देर में बात करेंगे। रीड मी जो है सिंपल, उसका जो रीड मी होगा, आपको कुछ भी लिखना होगा, जो भी मतलब यूजर आपके पैकेज पे आएगा उसको अंडरस्टैंड होना चाहिए कि आपका जो पैकेज है वो करता क्या, उसको यूज़ कैसे करेंगे, ठीक है, वो पूरा यहाँ लिखा हुआ है। नाउ जब भी आप कोई भी पैकेज बनाएंगे तो आप जो स्टार्ट करेंगे ना, सबसे पहले what we have to do, हमने इसको इनिशियलाइज करना है। तो हमने सिंपल npm init करके इनिशियलाइज करना है। Now will see it will ask you for a package name, ठीक है। uh, मैंने एक्चुअली ऑलरेडी रन किया हुआ है तो मेरे को ये डिफॉल्ट ही दे रहा है, uh, मैंने जो सेट किया हुआ था अपलोड फोल्डर एस, ठीक है। You can write it because आपके टाइम में नहीं दे रहा होगा। देन एंटर करो, वर्जन uh, आप सेट कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट ही ले लो क्योंकि वन पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो होता है। लाइसेंस डिफॉल्ट ले लेंगे। So it is done. Actually इसने uh, जो है थोड़े क्वेश्चंस मेरे को कम पूछे because if I go into the package dot JSON, ये एक्चुअली आपको डिस्क्रिप्शन के uh, भी पूछेगा, कीवर्ड भी पूछेगा एंड गिटहब यूआरएल भी देगा। तो आपको गिटहब वो रिपोजिटरी क्रिएट करके वो पेस्ट कर देना। मैंने एक्चुअली ऑलरेडी इसको एक बार रन किया हुआ है, otherwise it would have asked me those questions also, ठीक है। So if I say yes here, तो नॉर्मली क्या करेगा, ये पैकेज डॉट जेसन इसके बाद ही क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो इफ यू डू इट, आपका ये package dot JSON with all these values create हो जाएगा। एंड जो पैकेज डॉट जेसन है ना, ये तब क्रिएट होता है जब हम मान लो कोई एक्सटर्नल पैकेज हम इंस्टॉल कर रहे हैं, उस टाइम पे ये ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाता है। So you don't have to worry about it, ठीक है। तो अभी क्या करते हैं, हम कोड पे जाते हैं, ठीक है। सो लेट मी एक्चुअली ये बंद कर देता हूँ मैं। सो नॉर्मली जब भी हम कोई भी पैकेज क्रिएट करते हैं उसमें हम या तो क्लास बना लेते हैं या तो कोई फंक्शन बनाते हैं जो मान लो कोई भी यूज़ करेगा, ठीक है। एंड एट द एंड हम उसको क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है, एक्सपोर्ट करते हैं। एंड देन जब भी कोई भी हमारा जो पैकेज इंपोर्ट करता है then it can use it. Let's say मान लो ये हमारा क्लाइंट है, मैं यूज़ कर रहा हूँ एडब्ल्यूएस का। सो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसको एक्चुअली यहाँ इंपोर्ट कर रहा हूँ। सो समवेयर उन्होंने ये पुट जो कमांड फंक्शन होगी वो उन्होंने वहाँ लाइक डिफाइन करी होगी और उसको एक्सपोर्ट किया होगा, ठीक है। So let's understand actually this whole code. हमने सिंपली क्या करा हुआ है, एक क्लास बनाई हुई है, ठीक है, उसमें सिंपल कंस्ट्रक्टर है जो एक क्लाइंट एक्सेप्ट कर रहा है, जो S3 का क्लाइंट होगा, विच लास्ट में हम यूज करेंगे उसको uh, जो फोल्डर है उसको अपलोड करने के लिए।
अब अगर यूजर पास नहीं कर रहा तो हम सिंपली इसको एरर थ्रो करवा रहे हैं, ठीक है, अदरवाइज सेट करवा रहे हैं। ना उसके बाद ये अपलोड फंक्शन है जो एक्चुअल कोर लॉजिक है इसका, ये जो हम इस पे रन करवा देंगे बाद में, ठीक है, इस टेस्ट फोल्डर के अंदर, विल सी दैट. बट अभी के लिए सिंपल अंडरस्टैंड करो, ये जो कोड है मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इस फोल्डर के लिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस फोल्डर के अंदर हमारे पास दो चीज़ें, एक तो हमारे पास एक और फोल्डर है स्क्रिप्ट करके, और दूसरा index dot, index dot J S file है। स्क्रिप्ट के अंदर भी हमने एक जो है एक फाइल रखा हुआ है, ठीक है, तो एक नेस्टेड फोल्डर है पर्सनल डेटा के अंदर, ठीक है। सो नाउ अंडरस्टैंड करते हैं। नाउ फर्स्ट इट इज, जो ये पहले, पहली चीज हमारे पास है, ये लोकल फोल्डर पाथ है जो एक्चुअली अभी इसको पॉइंट कर रहा होगा, ठीक है, लोकल फोल्डर पाथ उसका जो आपको अपलोड करना है S3 पे। देन वी हैव कि आपको S3 के अंदर बकेट के अंदर कहाँ अपलोड करना है। तीसरा जो हमारा है वो तो बकेट नेम है कि भाई मैंने एक्चुअली ऑलरेडी डेवलपमेंट उबैद नाम करके बनाई हुई है, उसके अंदर करना है, बट उसके अंदर कहाँ करना है वो हमें ये बताएगा S3 folder path. अभी के, अभी के लिए हम उसको सेट कर देते हैं, एज्यूम कर लेते हैं पर्सनल डॉट डेटा के अंदर हम इसको करना है, ठीक है। देन सिंपली पहले क्या हो रहा है, हम इस जो लोकल पाथ है इस पाथ को लेकर रीड करते हैं, and then it actually uses two thing. Error है, अगर कोई एरर है सिंपली थ्रो कर दो, ठीक है, या तो हमें कंटेंट दे देगा। अब कंटेंट के अंदर क्या है, वो सिंपली एक लिस्ट दे देगा इस उनके नाम्स का, स्क्रिप्ट एक फोल्डर है वो भी दे रहा है, और इंडेक्स डॉट जेएस, ठीक है, for this one we run it. अब उसके बाद क्या है, इन्हीं दो पे हमें लूप करना है, ठीक है, और हम पहले चेक करेंगे अगर जो पहले तो हम निकाल रहे हैं फुल पाथ, बिकॉज इसके अंदर ये फुल पाथ नहीं दे रहा, जस्ट नाम दे रहा है, ठीक है। हम फुल पाथ कैसे निकाल रहे हैं, पहले तो जो हमने ये लोकल फोल्डर निकाला हुआ है जो हमें एक्चुअली इसका फुल पाथ दे रहा है पर्सनल डेटा का, उसको ज्वाइन करवा रहा है इस स्क्रिप्ट के साथ। So it will be actually this local path जो भी उसका है, अभी के लिए पर्सनल डेटा और पूरा का पूरा चाहे रिलेटिव पाथ हो या फुल पाथ हो, स्लैश स्क्रिप्ट, ठीक है। उसके बाद दो चीजें चेक करते हैं, या तो अगर ये फोल्डर है तो हम क्या करेंगे, या तो फाइल है, ठीक है। तो पहले सिंपली ये देखते हैं हम क्या करते हैं, एल स्टैट सिंक करके एक फंक्शन होता है, उसके अंदर हमने अगर कोई भी फुल पाथ एक फाइल का या कुछ भी उसका दे दिया, वो उसके ऊपर कुछ फंक्शन हमें प्रोवाइड करता है। उसके अंदर एक इस डायरेक्टरी नाम की फंक्शन है जिससे हम चेक करेंगे कि जो पाथ है वो डायरेक्टरी है या फाइल है, ठीक है। अभी देख रहे हैं डायरेक्टरी है, अगर डायरेक्टरी है हम क्या कर रहे हैं, ये जो वापस फंक्शन अपलोड फंक्शन अब उस डायरेक्टरी के लिए कॉल करवा रहे हैं। तो अभी जो ये क्या होगा, इस फोल्डर के लिए कॉल हो जाएगा अपलोड फंक्शन स्क्रिप्ट के लिए। नाउ लोकल फोल्डर पाथ जो है, अभी जो कंटेंट पाथ है ये किसको पॉइंट करेगा, अगेन इसी स्क्रिप्ट फोल्डर को पाथ करेगा, पॉइंट करेगा। Then we have this S three folder path. अभी जो एस थ्री फोल्डर था वो तो सिंपली पर्सनल डॉट डेटा था, बट अब हमें क्या करना है, personal dot personal slash data slash script के अंदर अपलोड करना है जो भी कंटेंट इस स्क्रिप्ट के अंदर होगा, ठीक है। तो ये भी चेंज हो जाएगा। बकेट नेम तो सेम ही है, बकेट नेम में कुछ चेंज नहीं होगा। Then we have this else condition कि अगर जो ये कंटेंट पाथ है ये फाइल होता, तो मान लो इंडेक्स डॉट जेएस के लिए रन हो रहा था, ठीक है, ये कंडीशन अभी चल रही थी, तो अभी क्या होगा, इसके अंदर जाएगा। सिंपली क्या हो रहा है, रीड हो रही है कंटेंट। तो अभी ये जो कंटेंट पाथ है, अगर भाई कुछ एरर है तो सिंपली एरर दे दो, अगर नहीं है तो फाइल कंटेंट दे रहा है इन अ बफर फॉर्मेट। अब वो बफर का क्या सीन अभी देखेंगे। सो ना उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, क्लाइंट डॉट सेंड एक फंक्शन यूज कर रहे हैं। जो एक क्लाइंट है ये हमने कौन सेंड करेगा, यूजर जिसने मेरा पैकेज यूज किया हुआ, ठीक है, वो सेंड उस फंक्शन पे हम सेंड कॉल करके एक कमांड दे देंगे। अब ये कमांड कहाँ से आ रही है, जो पुट ऑब्जेक्ट कमांड है, ये देखोगे आप, ये इससे आ रही है। ये एक्चुअली पैकेज है एस थ्री का। एस थ्री के अंदर जो है ना, मतलब ए डब्ल्यू एस के अंदर बहुत सारे पैकेजेस होते हैं और हर किसी पैकेज के अंदर जो एक कमांड होते हैं डिफरेंट डिफरेंट चीजें करने के लिए, ठीक है। और उसमें से एक कमांड जो है एस थ्री के लिए, that is put object command. वो क्या करता है, आपकी जो लोकल में फाइल है आप उसको पाथ दे दो, सॉरी पाथ नहीं, उसको आप कॉन्टेंट दोगे, भाई मेरा जो ये कंटेंट है और वो बफर में एक्सपेक्ट करता है, ठीक है। तो सेम रीड फ़ाइल हमें बफर दे रहा है, वो हम डायरेक्ट उठा के इस पुट कमांड में दे देते हैं, ठीक है। और इसको पुट कमांड को क्या चाहिए, एक तो चाहिए बकेट का नेम कि भाई किस बकेट में मेरे को अपलोड करना है, और दूसरा की चाहिए कि उस बकेट के अंदर मेरे को किस पाथ पे इसको अपलोड करना है। और वो हम कैसे निकाल रहे हैं, जो S3 का फोल्डर पाथ है इंडेक्स डॉट जेएस के लिए it will be personal slash data, ठीक है। और कंटेंट क्या होगा इधर, कंटेंट जो होगा that will be index dot JS. तो at the end personal slash data slash index dot JS पे S3 में अपलोड हो जाएगा, ठीक है। अब अगर ये जो है मान लो स्क्रिप्ट के अंदर होता, इस Nodejs के लिए रन हो रहा होता, तो क्या होता, ये जो S3 folder path होता it would have been personal slash data slash script, और जो कंटेंट होता ना, कंटेंट यहाँ होता Nodejs, तो उनको ज्वाइन करके वो एक उसको की मिल जाती, पूरा एग्जैक्ट पाथ मेरे को जो बकेट में वो कहाँ अपलोड करना है, ठीक है। सो I hope कि ये कोड समझ में आ गया। ना अभी क्या करते हैं, इसको टेस्ट करते हैं। तो टेस्ट करने के पहले हमें एक्चुअली करना क्या होगा, इसको लिंक करना होगा। तो हम सिंपली करेंगे npm link, ठीक है। तो अब ये करता है क्या, अब इससे क्या होगा ना कि अब हम अपने लोकल लैपटॉप में कहीं भी इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, वो देखते हैं अभी। चलो टेस्ट फोल्डर में जाते हैं, स्लैश सी डी स्लैश टेस्ट, ठीक है। सो, अब मैं क्या हूँ, इस टेस्ट फोल्डर के अंदर हूँ। लेट मी एक्चुअली ओपन ये बंद करते हैं, यहाँ करते हैं, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अगर मैं यहाँ npm link और इस फोल्डर, इस पैकेज का नाम दे दूँ ना, सो अगर मैं यहाँ पेस्ट कर दूँ, सो अभी क्या होगा, ये इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। So it is not important कि ये जो पैकेज है वो NPM में पब्लिश हुआ हो, ठीक है, you can still install it. आप ये npm link करके नॉर्मली हम अगर टेस्ट करना होता है ना, we use this npm link, ठीक है। Now what we can do, let's actually go into the code. मैं यहाँ इसको यूज कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हम अपलोड फोल्डर S3 जो हमारा पैकेज है उसको इंपोर्ट कर रहे हैं, देन जो S3 का क्लाइंट है उसको इंपोर्ट कर रहे हैं क्लास को, ठीक है, from that there S D K। उसके बाद हम uh, इसको इनिशियलाइज कर रहे हैं, uh, जो ये S3 client है, इसमें दो तीन चीज़ें हमें पास करनी है। एक तो रीजन है, ठीक है, उसके बाद क्रेडेंशियल्स पास करनी है। एक तो सिंपल एक्सेस की एक्सेस की आईडी है और सीक्रेट की सीक्रेट एक्सेस की है, ठीक है। देन ये जो क्लाइंट है, मैं अपने जो क्लास है, ये जो हमने बनाया था अपलोड फोल्डर S3 करके, उसमें पास करना है। अब मैं इसको भी इनिशिएट कर रहा हूँ एंड मुझे अपलोड क्लाइंट मिल रहा है। अब मुझे सिंपल क्या करना है, इस पर जो है अपलोड फंक्शन कॉल करके तीन चीज़ें पास करनी है। पहला जो लोकल फोल्डर है, जो एक्चुअली यहाँ अगर हम टेस्ट करेंगे पर्सनल डेटा को हम पॉइंट करवा रहे हैं, ठीक है। अभी मैं रिलेटिव दे रहा हूँ, आप फुल पाथ भी दे सकते हैं। देन बकेट नेम है, वहाँ डेवलपमेंट बकेट उबैद नाम कर मैंने ऑलरेडी बकेट क्रिएट किया कर दिया है, आपको भी करना पड़ेगा, ठीक है। वो उसके बाद फोल्डर पाथ कि वहाँ जाके मैंने पर्सनल डेटा लोकल मान लो उसके अंदर मैं उसको अपलोड कर रहा हूँ, तो वहाँ एक फोल्डर काइंड ऑफ ये क्रिएट हो जाएगा पर्सनल डेटा लोकल, उसके अंदर मेरा पूरा डेटा इसके अंदर जो है वो अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो काम करते हैं, इसको रन करते हैं। तो let's actually do this and as you can see upload data success हो गया। अब अगर हम डेवलपमेंट उबैद में जाते हैं, then you can see personal data local करके क्रिएट हो गया है। उसके अंदर हमारे पास इंडेक्स डॉट जेएस स्क्रिप्ट्स है, उसके बाद Nodejs उसके अंदर भी है, ठीक है। तो पूरा हमारा चल गया। नाउ पूरा I think you understand कि how we can test it. Locally हम npm लिंक करके इसको टेस्ट करेंगे। नाउ सिंपल करते हैं यार, इसको पब्लिश कैसे करेंगे, तो वापस हम पैकेज डॉट फोल्डर में जाएंगे, ठीक है, अपना भी पैकेज के अंदर जाते हैं हम। First thing to उसके बाद पहली चीज़ जो करनी है, इसका जो वर्जन है वो इंक्रीज करना होगा, ठीक है। सेम वर्जन दोबारा पब्लिश नहीं हो सकता, तो मैं इसको पाँच कर दूंगा, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, देखो पहले तो what you have to do is आपको NPM जो है उस पर जाके अपना अकाउंट अकाउंट पूरा क्रिएट कर लो, ईमेल वेरीफाई जो भी करना है। उसके बाद हम यहाँ NPM लॉगिन करेंगे, ठीक है, NPM लॉगिन करेंगे and it will actually send you to browser. इसको एंटर करना है, ब्राउजर भेज देगा, इसमें आपको लॉगिन वॉगिन पूरा करना है। uh, मैंने ऑलरेडी करा हुआ है, ठीक है। इसमें आपको ईमेल पे जो भी आएगा पासवर्ड वासवर्ड वो यहाँ पेश करना है, मैंने ऑलरेडी करा हुआ है, मैं नहीं करने वाला। <clears throat> उसके बाद इसको बंद कर देते पहले सिंपली NPM पब्लिश करना है, ठीक है, NPM पब्लिश करेंगे एंड दैट्स इट. आपका जो पूरा का पूरा कोड यहाँ का है वो NPM पे पब्लिश हो जाएगा, then anyone actually can use it, ठीक है। So I hope uh, you understand all the steps that I've actually uh, went through. Uh, just one thing I want to tell you that uh, normally आप package बना रहे हैं ना, इसमें at the bottom what, what I have said is कि ऑलरेडी इसमें क्या क्या इंप्लीमेंटेड है, ये दो चीज़ें। उसके बाद क्या क्या I can also like wish list में क्या है, that is a better way to kind of make a package कि आपने पूरा यहाँ पहले तो डॉक्यूमेंटेशन अच्छे से लिख दो and at then you actually have to write कि ऑलरेडी क्या क्या चीज़ें हैं and in your mind in future क्या क्या आने वाला है। And definitely I will be creating a part two, इसके इस पे मैं पार्ट टू क्रिएट करूंगा जिसमें हम इसको जो है uh, नई फीचर्स बैच प्रोसेसिंग जो भी है वो इसमें ऐड करेंगे and then will see how to publish and everything, ठीक है। So I hope it really help you and you know now how to create and publish npm package, ठीक है भाई, चलो।